हेलो अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to the kitchen ka Zaika। तो आज हम आ गए हैं बहुत ही स्पेशल, बहुत ही इजी रेसिपी के साथ, जो कि हम बनाने जा रहे हैं dhaba style masala egg curry, यानी कि अंडों के साथ हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही स्पेशल रेसिपी जो कि आप ढाबा और रेस्टोरेंट में खाना पसंद करते हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। तो अंडे में हम एक वेसल में ले लेंगे अंडों को और इसमें हम डाल देंगे दो ग्लास भर का पानी और इसको उबालने के लिए रख देंगे छः से सात मिनट तक, यानी कि अंडों को हम अच्छे से उबाल देंगे। तब तक एक कढ़ाई रखेंगे, गैस को हम ऑन कर देंगे। अब इसमें हम डालेंगे दो स्पून भर का ऑयल, ताकि जितने भी मसाले हैं हम उसको पहले अच्छे से भुनेंगे। तो मसाले में मैं ले रही हूँ तीन हरी इलायची, छः लौंग, एक बड़ी दालचीनी, एक चम्मच काली मिर्च और एक प्याज, यानी कि एक बड़ा प्याज हम ले रहे हैं यहाँ पे। तो उसको हमने स्लाइस करके रख लिया है। तो चलिए अब इन मसालों को हम अच्छे से पीस लेते हैं। अपने कढ़ाई में हम डाल के इसको भूनेंगे पहले, ठीक है। तो चलिए, तो कढ़ाई में हमने डाल दिया है। दो स्पून ऑयल डालने के बाद हम सारे मसाले जो मैंने बताया वो हमने इसमें डाल दिया है। अच्छे से इसको करेंगे शैलो फ्राई, यानी कि ज़्यादा हम इसको ब्राउन नहीं करने वाले हैं, थोड़ा सा ट्रांसपेरेंट रहेगा हमारा ये आ, मसाला, क्योंकि जो प्याज है उसको हम फिर से भुनेंगे, तो इसलिए इसको हम ट्रांसपेरेंट ही रखेंगे। तो अच्छे से इसको भुनेंगे हम जितने भी मसाले हैं। फिर हम डालेंगे इसमें दो अदरक के पीसेस इस तरह से। आप चाहे तो अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल सकते हैं। पाँच से छः हम डालेंगे यहाँ पे लहसुन की कलियाँ। आठ हम डालेंगे सूखी मिर्च। इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है फ्रेंड्स, क्योंकि हमने यहाँ पे एकदम खड़े खड़े मसाले डाले हैं तो फ्रेशली ये ग्राइंड होंगे, तो इसलिए इसका जो टेस्ट है वो बिल्कुल डिफरेंट आएगा अगर आप पाउडर या पेस्ट यूज़ करते हो तो। तो आप कोशिश कीजिए कि मसाले को इसी तरह से प्रिपेयर कर लेंगे। तो अच्छे से इसको दो मिनट तक अच्छे से फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं हमारा मसाला शैलो फ्राई हो चुका है। अब इसको ठंडा करने के बाद इसको हम एक ग्राइंडर जार में डाल देंगे। तो इस तरह से हमने सारे मसालों को ग्राइंडर जार में डाल दिया है। आधा स्पून हम डालेंगे इसमें हल्दी, वन स्पून यानी कि एक चम्मच हम डालेंगे इसमें धनिया का पाउडर, एक से डेढ़ चम्मच हम डाल रहे हैं। नेक्स्ट हम इसको अच्छे से पीस लेंगे, थोड़ा सा वाटर ऐड करके इसको अच्छे से पेस्ट बना लेना है। चलिए हमने मसालों को अच्छे से पीस के पेस्ट बना लिया है।
अब उसी कढ़ाई में हम डालेंगे आधा कटोरी तेल। गैस को हम फिर से ऑन कर लेते हैं। आधी कटोरी हम तेल डाल रहे हैं। तेल इसमें थोड़ा सा ज़्यादा रहेगा फ्रेंड्स। एक तेज़ पत्ता हम ऐड कर रहे हैं, तोड़कर डाल रहे हैं। फिर नेक्स्ट हम डालेंगे इसमें पिसा हुआ मसाला, जो ग्रेवी हमने प्रिपेयर कर लिया है अंडों के लिए, वो हम इसमें डाल देंगे। एक चम्मच हम डालेंगे इसमें नमक। नमक टेस्ट के हिसाब से डालिए। तो हल्के से इसको मिक्सअप करेंगे। इसको हमने बहुत ही अच्छे से भुनना है। तो मीडियम टू स्लो फ्लेम पे हम इसको मसालों को भुनेंगे। चलिए इसको ढक देते हैं पाँच मिनट तक। बीच बीच में आप इसको मिलाते रहिएगा। ओपन करके देखते हैं, आप देख सकते हैं जो तेल है वो हमारा मसालों के साथ सेपरेट हो चुका है। अच्छे से हमारा मसाला यहाँ पे भुन चुका है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है इसमें। अब हम डालेंगे इसमें तीन टमाटर की प्यूरी। हमने तीन टमाटर, जो कच्चा टमाटर होता है उसको हमने ग्राइंडर में पीस के प्यूरी बना लिया है, वही हम इसमें डाल रहे हैं। अब इसको अच्छे से हम पकाएंगे, अच्छे से मिक्सअप करेंगे और इसको भी हम अच्छे से भूनेंगे जैसे हमने प्याज का मसाला भुना है। आधा चम्मच हम डालेंगे इसमें ज़ीरा पाउडर, तीन से चार हम डाल रहे हैं इसमें हरी मिर्च। इसको अच्छे से मिक्सअप करेंगे और इसको हम यहाँ पे ढक देंगे और तीन से चार मिनट तक, ताकि जो टमाटर है उसका अच्छे से भुन जाए। तो आप देख सकते हैं, ओपन करके देखते हैं, ऑयल बिल्कुल सेपरेट हो चुका है। जो हमारी टमाटर की प्यूरी है वो अच्छे से पक गई है, अच्छे से भुन गए हैं हमारे मसाले। फ्रेंड्स, बहुत ही ज़बरदस्त खुशबू आ रही है यहाँ पर। तो अच्छे से इसको इस तरह से मिक्सअप करेंगे। आप देख सकते हैं जितना भी ऑयल है वो पूरी तरह से सेपरेट हो चुका है हमारे मसालों के साथ। अच्छे से मिक्सअप करेंगे यहाँ पे। अब हम यहाँ पर डालेंगे आधा स्पून भर का गरम मसाला पाउडर और जो उबले हुए अंडे हैं वो हम इसमें डाल देंगे। हल्के से हम इसको गांठ लगा लेंगे चाकू से, ताकि जितने भी मसाले हैं वो अंडे में अच्छे से लग जाए। तो फ्रेंड्स, अगर आप नए हैं मेरे चैनल पे तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें अपने फूडी फ्रेंड्स के साथ और कमेंट सेक्शन में लिखें कि आपको मेरे ये इजी और अमेजिंग वीडियोस कैसे लगते हैं और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। इसमें हम डालेंगे आधा ग्लास भर का पानी। थोड़ा सा ग्रेवी हम रख रहे हैं इसमें, ज़्यादा हम इसको ग्रेवी नहीं करेंगे।
तो आधा ग्लास हमने यहाँ पे वाटर ऐड किया है और इसको हम दो से तीन मिनट तक और इसको अच्छे से पकने देंगे स्लो फ्लेम पे। चलिए ढक देते हैं इसको। दो से तीन मिनट हो चुका है, ओपन करके देखते हैं। तो फ्रेंड्स, हमारा यहाँ पे जो masala egg curry है dhaba style, वो बनके बिल्कुल रेडी हो चुका है। इसमें हम डालेंगे लास्टली थोड़ी सी धनिया की पत्तियाँ चॉप किए हुए। हमारा तेल बहुत ही अच्छे से नज़र आ रहा है यहाँ पे और हमारी जो आ, अंडे की करी है, egg curry है, वो बनके बिल्कुल रेडी हो चुके हैं। इसको आप गर्मा गर्म अपने फैमिली, अपने फ्रेंड्स, अपने मेहमानों को खिलाएं।
तो अगर आपको मेरे ये वीडियो अच्छी लगे तो जल्दी से मुझे लाइक करें। मैं तो इसको एंजॉय कर रही हूँ गर्मा गर्म चावल के साथ। आप चाहें तो इसको रोटी, पराठा, नान के साथ भी एंजॉय कर सकते हैं। तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। खाएं और खुश रहें। Thanks For Watching.